Hi friends, आज हम बनाएंगे बैंगन का भरता। इसके लिए हमें ऑफकोर्स एक बैंगन चाहिए और कुछ गार्लिक चाहिए। तो बैंगन में हम लगा लेंगे चीरा। बहुत ज़्यादा डीप नहीं, हाफ बैंगन तक जाना चाहिए ये चीरा। तो ऐसे चीरे लगा लेंगे और इसके अंदर अब हम डालेंगे गार्लिक को। गार्लिक को अच्छे से पील करके वॉश कर लीजिए और इसमें हम पुश कर देंगे अंदर ताकि ये बैंगन के साथ ही पकता रहे। तो इसमें ऐसे पकाने से क्या होता है फ्रेंड्स कि ये जो गार्लिक का फ्लेवर है ना, ये अच्छे से बैंगन में इनकॉर्पोरेट होता है और उसका टेस्ट बिल्कुल अलग ही लगता है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। अब हम इसे गैस पर पकाएंगे। गैस को मीडियम फ्लेम पर रखा है मैंने और इसके साथ साथ मैं दो टमाटोज़ भी पका रही हूँ। टमाटो में भी मैंने हल्का सा चीरा लगा दिया है और देखिए ये धीरे धीरे पक रहा है। टोमेटो को मैंने बैंगन के साथ ही रख दिया है क्योंकि टोमेटो बहुत ही जल्दी पक जाता है, अंदर से ये बहुत ही सॉफ्ट होता है। तो इसमें सिर्फ ऊपर के लेयर को अच्छे से पकाना पड़ता है। और ये देखिए अच्छी तरह से बैंगन पक चुका है और इसे अब हम पील ऑफ कर लेंगे। तो ऊपर का जो ब्लैक लेयर है ये हम निकाल देंगे। इजीली पील ऑफ हो जाता है ये। अच्छी तरह से हम इसे क्लीन कर लेंगे और अब इसे हम खोलेंगे। खोल करके देखिए इसके अंदर जो जो गार्लिक थे वो अच्छी तरह से पक चुके हैं। इन सबों को हम निकाल लेंगे ताकि गार्लिक हम अच्छी तरह से मैश कर सकें अलग से। टोमेटोज़ को भी छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। अगर आपको लगता है कि टोमेटोज़ पकाने पर बहुत ही मेसी हो जाता है और आपका गैस बहुत गंदा हो जाता है तो आप इसे बॉयल भी कर सकते हैं, लेकिन ये जो आग में पकाने की जो खुशबू है वो अलग ही आती है। यहाँ मैं कर रही हूँ गार्लिक को अच्छी तरह से क्रश। इसमें डालेंगे सॉल्ट और मैं इसमें यूज़ करती हूँ मस्टर्ड ऑयल। इसमें थोड़ा डालेंगे धनिया पत्ता और थोड़ी सी कटी हुई हरी मिर्च। और ये हमारा सब चीज़ रेडी हो चुका है। इसे अच्छी तरह से करेंगे मैश। अच्छी तरह से हाथ से इसे मैश कर लीजिए और ये हमारा सुपर क्विक एंड इजी बैंगन का भरता बन करके तैयार है। Give it a try and drop your feedback in the comment box. Thank you for watching. Bye bye.